जग हम तो भर गए लेकिन निशान बाकी है हमें मिटाने वालों अभी हमारे जिस्म में जान बाकी हैं सबसे बड़ी बात कि आज हमारे बड़े भाई नहीं भाई का आज हम लोग ने पूरी टीम ने सतकार किया कलवा मुबला विधान सबा अद्देग जफर नुमानी साहब और बिलाल भाई कलवा मुबला युवा अद्देग की जानिब से नहा मेडम और अपना न्टीपी पार्टी के पूरे पोस्ट वर्डर सब लोग ने नहीं भाई का आज दिल की गैराई से उनको मुबारक बात द इसमें बहुत खुशी की बात है कि नईम खान साब जो हमारे वरिष्ट नेता है मुम्रा कवसा के तो यह थाना जिल्ले में जाने जाते हैं उप मापोर रह चुके हैं और इनको वाइस प्रेसिदेंशिप की पोस्ट मिली है महारास्टा की तो यह हमारे लिए बहुत खुश की बात है इसलिए आज हम इनके घर आएं उनका सतकार करने के लिए जनाब नईम खान साब काफी वरिष्ट नेता हैं महाप और रह चुके हैं और इनकी कयादत में और हमारे जो अध्यक्ष है जनाब जफर नोमानी साहब हमारे यूद के अध्यक्ष जनाब बिलाल शेक साह इनके कयादत में हम लोग मुम्रा में काफी अच्छे अच्छे काम करेंगे और जो काम आज तक नहीं हुए हैं वो सारे काम भी हम इन्शालला करेंगे और आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा पहुचाने की कोशिश करेंगे हम सिर्फ नाम की या हवा में बात करने की राज Assalamualaikum, सबसे पहले मैं नई मंकल को मुबारक बार पेश करूंगी और ये एक बहुत ही खुशी की बात है हम सब के लिए क्योंकि काफी सीनियर रहे हैं और आज मेरी पुरानी यादे जब भी मैं आती हूँ या मेरी ताज़ा होती है क्योंकि ये वही बंगला, वही नई मंकल मेरे वालेट साब आकर यहां इनके साथ बैठा करते थे और राजनीती की शुरुआती उन्होंने नई मंकल की उंगलियां पकड़ के इस बंगले से की थी और आज देखिए मेरी किस्मत अल्ला ताला ने मुझे इनके साथ जोड़ा है इनके सरपरस्ती में इनके साथ में काम करूंगी इन्शाला और मुझे पूरी-पूरी उमीद है के पाटी को मजबूत करेंगे हम सब मिलकर नईम अंकल हमारे साथ है तो इंशालला अभी बहुत से धमाके शेहर में होंगे बस एक शायरी कहना चाहूंगी करम करोगे करम करेंगे सितम करोगे सितम करेंगे हम इंसान है तुमारे जैसे जो तुम करोगे वो हम करेंगे